हेलो गाइज, वेलकम टू लॉइन नॉलेज, दो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब आवर चैनल, यू केन फॉलो अन इंस्टाग्राम, दे लिंक इस गिवन बिलो, तो क्या आप सभी की MPCJ की एक्जाम हो गई है, तो अब वक्त है RJCJ की तयारी करने का, आपना RJCJ की तयारी क करिए, तो चलिए करते हैं हमारे साथ, हम Law & Knowledge की टीम आपके लिए लेकर आ रहे हैं, राजस्थान Rent Control Act की सीरीज, ठीक है, तो अब हम राजस्थान स्टेट के एक्ट है, उनको कवर करेंगे, चलिए स्टार्ट करते हैं, आज के इस वीडियो को, जो की है, राजस्थान Rent Control Act का फर्स्ट पार्ट, देखें, राजस्थान Rent Control Act जो है, जो है, तो छोटा सा, बट इसका वेटेज अच्छा है, ठीक है, अगर आप प्री में भी देखें, क्वेश्चन आते हैं, इतना कम वेटेज नहीं है, एक्ट छोटा है, बट वेटेज अच्छा है, ठीक है, तो आब हम स्टार्ट करते हैं, तो आज हम राजस्थान Rent Control Act की इस फर्स्ट पार्ट में सबसे पहले introduction, बेस को क्लियर करेंगे, कि Rent Control होता क्या है, हम क्यों इसे पढ़ रहे हैं, क्या वजा है, क्या object है, टिनेंट कोन होता है, लेंडलोड कोन होता है, यह सब हम देखेंगे introduction में, उसके पूरा index को अच्छे से समझेंगे, कि यह किस सीरीज में पूरा act चला है, पता है, जब आप यह सब समझ जाएंगे, आधा act जो है, आपको लगेगा क्या आप क्लियर कर चुके हैं, मतलब सिफ introduction जो है, उसमें अपन एक पूरा brief study की तरीके से समझेंगे कि क्या क्या चीज़ आ रही है, उसके बार मैं आपको सिफ first section आज पढ़ाऊंगी, ठीके, second part में हम definition से start करेंगे, सबसे पहले हम बात करेंगे, राजस्तान rent control act जो है, वो कब आया, ठीके, तो जैसा आपको लग रहा है 2001, मतलब आया तो 2001 में, बट इस पे signature हुए है 2003 में, ठीके, मतलब यह इसकी date of commencement जाएगी, वो आएगी 1st of April, तो इसकी जो date of commencement है, वो है 1st of April 2003, और ही आया था, act number 1 में, ठीक, अब हम देखते हैं, कि सबसे पहले, एक index का ब्रीफ करने से पहले, मैं आपको बताना चाहूंगी, कि landlord कौन होता है, ओर्टिनेंट कौन होता है, रेंट क्या होता है, कौन सी हम ये act क्यों बढ़ रहे हैं, उसके बाद हम इसके index में जो है, जम्प करेंगे, तो चलिए सबसे पहले देखते हैं, who is landlord, मैं आपको बताती हूं, a landlord is the owner of a house, apartment, condonium, land or real estate, which is rented or leased to an individual or business, who is called a tenant, also a lesser or renter, when a juristic person is in the position, the term landlord is used, other term owner, देखें, एक general meaning से बता रहे हूं, law के point of view से ने, landlord क्या होता है, landlord वो होता है, जिसने अपना house, apartment, condonium, land or real estate, आप condonium का मतलब पहले आप समझे, condonium मतलब यही समझे, के जो बड़ी सी मल्टी होती, जिसमें अलग-अलग flat system होती है, मतलब नॉर्मली जो छोटी cities होती है, वहाँ पे हम इनको apartment और ऐसे बोलके, बड़ी cities में, अगर आप Bombay, Delhi देखेंगे, तो बहुत सारे flats होते, बहुत उची-उची buildings होती, तो उनको यह लिए जो word use क्या रहता है, वो condonium होता है, मतलब कि एक बड़ी building और उसमें बहुत सारे flats, ठीक है, तो जो बड़े level के होती, उनके लिए ही condonium यूज क्या रहता बाहे काई के लिए, business purpose के लिए या फिर खुद के use के लिए, ठीक, आप वो जो सामने वाला person है, जिसने rent पे ले रखा है, उसको हम laser भी बोल सकते है, renter भी बोल सकते है, ठीक है, यह होता है landlord, मेरी property है, और मैंने किसी और को rent पे दे रखी है, for the business purpose और personal purpose, तो में कोन हो गई landlord हो गई, मतलब जिसकी ownership होती है land पे, वो landlord हो जाता है, ठीक है, next हम देखते है, tenant, tenant कोन होता है, अब जाहिर सी बात है, कि अगर मैं landlord हूँ, तो सामने वाले कोन होगा है, tenant होगा है, but फिर भी हम इसको read out करते है, a person or group that rents and occupies land, an office, an office, a house or the like from another for a period of time, for a period of time, याद रखेगा, law में इसको बताया गया है, a person who holds or possess for a time, land, tenants, or personality, or another, usually for rent and occupant or inhabitant of any place, देखे, normal सी बात है, जिसको हमने rent out किया है, वो क्या करेगा, उस जगे पर आके रहेगा, अब ये tenant आया, और इसकी property पर रहे रहा है, तो normal में हम बोलते हैं, occupies the land, but हम कौन है, law students, तो हम क बोलेंगे, कि possession, ठीक है, ownership and possession, ये दो words होते हैं, तो ownership किस के पास है, landlord के पास, possession किस के पास है, tenant के पास, क्योंकि आगे रहे कौन रहे है, वो tenant रहे है, तो जो possession लेता है, for a specific period of time, एसा तो है निकि पुरी जिंदिगी भरतू में रहे होंगे, tenant या आओंगे, जाओंगे, of time के लिए, अपना possession जो है, वो किसी और को देता है, ठीक है, मतलब landlord जो है, अपनी property का possession, tenant को देता है, तो वो जो इंसान है, जो उस land को use कर रहा है, house को use कर रहा है, वो tenant हो गया, ठीक है, अब next देखते है, अब हम पढ़ने जाने है, rent control act, what is rent, तो rent क्या होता है, rent वो होता ह है, a fixed amount of money that you pay regularly for the use of a room, house, car, television, etc. that someone else owns, देखे, मेरी car है, और अगर आप लेके गए है, तो मैं आप से rent लेऊंगी, जैसे travels करते हैं, हाँ भी, आप कार लेके जाओ, इतना इतना लेगा, 16 रुपे पर किलो मेटर, AC चलाया है, तो 20 रुपे पर किलो मेटर, तो यह क्या, यह वैसे अगर आपके घर में कोई आके रे रहा है, आप बोलवे महीने के 10,000 में लेऊंगी, तो 10,000 क्या है, कि वो बिल्डिंग यूज़ करेगा, फैन चलायेगा, फ़र्णिचर यूज़ करेगा, यह सब यूज़ करेगा, तो यह क्या, उन सब चीज़ों को यूज़ करने क पेमेंट है, तो यह रेंट हो गया, ठीक है, एक फिक्स्ट अमाउंट ओफ मनी होती है, जो कि आपको रेगूलर्ली पे करने पड़ती है, रेगूलर्ली आपको देनी पड़ती है, किसलिए, क्योंकि आप एक रूम, हाउस, कार, टेलिविशन, जो भी चीज़ है, उनको कि यह हम इसलिए पड़ रहे है, ताकि जो टीनेंट है, उनके साथ शोशन ना हो, कोई टीनेंट है, उसका नॉर्मल चार्ज बन रहा है 5,000, आप उससे ले 10,000 रहे हो, तो वो कहां जाएगा, वो किसको बोलेगा, तो वो किसके पास जाएगा, रेंट ऑथरिटी या रेंट ही चार्ज करो, जितना बनता है, अगर ये किसी भी तरीके से शोशन करेगा, तो ये ऑथरिटी के पास चला जाएगा, इसलिए रेंट कंट्रोल एक्ट आया है, अब माने जे एक पोजिशन तो हो गई ये, कि ये लेंड लोट परेशान करा था, अब पोजिशन हो गई, कि जो आप परशान करें, कि ये specific 5 JUY साल के लिए इननने एगरिमिट के भी तोक हो गई तो ये क्या करेंगा, ये तो ये पना हे थे दे रहा है ना प्यषय दे रहा है, ना निकल रहा ह्यजी अधा, कुछ भी नी, तो फिर क्या करेंगा, ये जोमे आप रेंट कंट्रोल ओर्ट का लेटर देओ मतलब इसको निकालने का हग तो मतलब दोनों के लिए हैं टीनेंट के लिए भी है और लेंडलोट के लिए अब हम इसके अबजेक्ट को पढ़ लेते हैं इंपोसेज वेरियस लोस उन देंटिंग आउट ओपर्टी तो है पोटेंशल टीनेंट इन इंडेंटिफाइंग और सिक्यूरिंग गुड रेंटल अकॉमडेशन यह वह एक गुड एकुड एकुमडेशन रेंटल अकॉमडेशन जो है देख सके अब उनका पता पर जाएगा कि नॉर्मल रेंट गंटरोऌ अक्ट में क्या बुला गया है हमको कोई जाधा चार्ज निकर सकता है ऐसा ने कर सकता है वेसा आगर कोई कुछ करेगा तो वो इसके खिलाफ बोल नहीं है और जो गूड रेंट अकॉमडेशन ही जो उनके लिए बहुत सही है और जो उनको बताये गए बाद में वो ही उनको पे करने हैं उसके बियोंड अगर वो देंगे तो फिर वो रेंट कंट्रोल ऑथरिटी में बोल सकते हैं कि यह हमसे जादा पैसे ले रहे हैं फिर है कि जो डिस्क्रिमिनेशन होता है टीनेंट के साथ कि उनको घर से निकाल दिया बिना बोले उनसे पैसे भी ले लिये हैँ या रहने दे रहे हैं जादा आमाउंट ले रहे हैं किसी भी तरीके से ऌंपारेशान कर रहा है या डिस्क्रिमिनेट करना तो वो भी नहीं कर सकते हैं ठीक बताता है कि रिस्पॉंसबिटी भी होती है टीनेंट की ठीक है अब जो घर में रे तो उसके कुछ responsibilities भी है और उसके कुछ obligations भी है जो उसको fulfill करनी ही है ऐसा नहीं है कि जो rent out homes है उनको बिल्कुल तुम ऐसा समझो कि मुझे तो दूसरी बार आना ही नहीं है तो मैं तो पुरा खराब करें जाऊंगा नहीं आपकी को duties भी है कि उसको आपको maintain रखना है तो तो यह landlord की तरफ से भी काम करेगा यह act के से उसको eviction के लिए बोल देगा कि हाँ आप निकाल सकते हो या बोल देगा क्या पैसर ले लो जो भी है तो यह landlord के लिए भी काम करता है लेंडलोड को भी अपने rights, power, duties, obligations सारी जिज्जे जो है rent control act बताता है ठीक है आपको समझ आया rent क्या होता है, landlord क्या होता है, tenant क्या होता है, हम क्यूं यह act पढ़ रहे हैं यह एक base clear हो गया है ठीक है आप हम next जो है वो जो act में बताया गया है, index का हम intro देखेंगे देखेंगे, index का जो intro है वो मैं आपको बताती हूं, राजस्थान rent control act 2001 इसमें कितने chapter से 7, 7 chapter से 32 section से और 4 schedule पहले 3 ही थे, अभी एक और rent किया गया है, तो 4 schedule हो गया है, ठीक है, ठीक है, 7 chapters, 32 sections and 4 schedule है, ठीक है, अब हम आगे पढ़ते कि इन 7 chapters में है क्या, ठीक है, तो 7 chapters के नाम ऐसे है, chapter 1 preliminary, section 1, 2, 5, देखें, preliminary जो है section 1, 2, 5 वो बताता है कि यह act कहां से आया है, यह कहां कहां लागू इस एक्ट में क्या क्या चीज़े आएगी, क्या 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 कवर होईगा, किस ठीच की क्या definition है, यह साथ section 1, 2, 5 माएगा, ठीक है, मेरा नाम क्या है, rent control act, 2001, मैं कहां कहां लागू होंगा, तो follow of Rajasthan, ठीक है, मैं कब कमेंस्मेंट माएगा, तो जो official gazette में बताया गया है, उस इस अब जो है, preliminary में आता है, chapter 1, preliminary section 125, आब आता है chapter number 2, chapter number 2 जो है, वो बात कहता है, division of rent की, भया है ही rent control act, तो rent की बात तो करनी पड़ेगी, तो rent किस तरीके से लगएगा, यह सब बताया गया है, chapter number 2, इसमें सिफ दो section है, section 6 and section 7, इसमें बताया गया है, कि rent जो है, किस तरीक बताया जाता है, तो वो standardized rent जो है, वो केसे find out किया जाएगा, केसे कहां लागू होगा, तो यह सब revision of rent में है, chapter 3 है, purpose of tenancy, हम यह tenancy क्यों करते हैं, हम क्यों किसी और को रहने देते हैं, और रहने देते तो क्या उसकी rights है, duties है, उसके क्या obligation है, यह सब chapter number 3 में है, जो कि यह section 8 स section 10 तर, ठीक है, अब इदक आये समझ, preliminary, जिसमें 1 to 5 है, मैं कौन हूँ, कहां से आया हूँ, कहां कहां लागू होगा, कौन-कौन मेरे अंदर कवर है, फिर है, revision of rent, जो की है, chapter 2, उसमें जो है, rent कैसे calculate होगा, rent क्या लगना चाहिए, कहां कितना लगना चाहिए, यह सब आपक tenancy में आप मान सकते हैं, आप देखते हैं, chapter number 4, illegal eviction, देखे, chapter 3 में पढ़ा purpose of tenancy, उसमें बताया, कि आपको ऐसे ऐसे रहना है, इतने time का agreement है, यह हो, अब वो मानने रहे tenant, तो क्या करेंगे, illegal eviction, ठीक है, उसको घर से निकाला जाएगा, ठीक है, मानने जे, एक तो normal eviction होग कि हाँ भईया, आप धर से निकलो, illegal eviction तब होगा, जब वो जो teen end है, वो कुछ illegal काम कर रहा है, मानों बीना rent दिये रह रहा है, कर रहा है, या फिर illegal activities कर रहा है, तो उसको निकाल दिया जाएगा, chapter number 5 में बताया है, constitution of rent tribunal, कि rent tribunal का constitution कैसे होगा, appointment कैसे होगा, rent tribunal को क्या क्य है, क्या उनकी authorities है, वो क्या judgment दे सकते हैं, वो जो भी उनकी procedure है, वो सब constitution of rent tribunal में बताया गया है, यह section 13 से section 22 तक, इसमें दो और है, chapter 5 और 5B, वो मैं आपसे बार में डिसकस करती हूँ, पहले आपन normal, normal सा एक रीट कर दे, फिर chapter 6 आगया, amenity, सुक सुविधा, कि अगर आप rent पे रहे हैं, ता आपको कुछ सुख सुविधा लेने का भी हक है, पानी, लाइट, और पंखा, टीवी, यह सब amenity's है कि यह आपको मिलनी चाहिए, ठीक है, और chapter 7 है, miscellaneous का, section 25 से section 32, अब हमें, मतलब, पूरी cycle जैसा cover करेंगे, chapter 1, preliminary, मैं कोन हूँ, कहां से आया हूँ, कोन कोन मेरे अंदर लागोंगे, chapter 2 है, revision of rent, rent केसे लगेगा, कितना लगेगा, क्या है, rent लगया, तो purpose of tenancy, tenancy, tenancy जो है, वो रहने आगया, ठीक, रहने आगया, और उसको किसी ने बे मतलब निकाल दिया, तो illegal eviction, fourth number का हो गया है, illegal eviction हो गया, तो अब यह किसके पास जाएगा, rent control, authority के पास, ठीक है, rent tribunal के पास जाएगा, तो chapter 5 हो गया, chapter 5 में, जो भी होगा, वो सब हो जाएगा, chapter 6 में, amenities, chapter 7 में, mislinious, देखे, पूरी एक cycle जिसे चल जाएगा, सबसे पहले में, कोन हो, कहा सा आया हो, preliminary, revision of rent है, फिर a purpose of tenancy है, फिर illegal eviction है, फिर rent tribunal है, amenities है, और mislinious है, आ अब next, जो है, मैंने आपको बोला था, 5A और 5B करके भी amendment आया है, तो देखे, जो chapter 5 था, वो था constitution of rent tribunal, rent tribunal कैसे बनेगा, तो उसके अंदर, जो है, section, chapter 5A को include किया गया, उसमें है, appointment of rent authority, कि जो rent authority है, उनका appointment कैसे होगा, कौन-कौन लोग जो है, appointment होईगे, और उनकी procedure क्या तो क्या हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, टर्म कितना रहेगा, यह सब appointment of rent authority में बताया रहे है, जो कि है, section 22A से section 22C त, ठीक, आप एक और amendment आया, chapter 5B, revision of rent, देखे, revision of rent, जो है, हमने, वो chapter number 2 में बना था, revision of rent, जिसमें थे section 6 और section 7, कुछ कमी दे गई होगी, या कुछ और अब भी add करना रहे गया होगा, तो इसलिए वो आगया 5B में, chapter 5B में वापिस से revision of rent आया है, जिसमें है section 22D से 22G त, और यह कहां connect होता है, chapter number 2, section 6 और section 7, चलिए, आपको आया समझ इतना, राजस्थान rent control act 2001 में, में अगर हम देखे, तो सबसे पहले base claim रहने के लिए, rent कुन होता है, rent क्या होता है, और हम यह act क्यों पढ़ना है, उसके बाद हमने एक brief पढ़ा, जिसमें chapter 7 थे, total, ठीक, और 32 sections थे, और 4 schedule, schedule में सारे formats बताये गए हैं, ठीक है, 7 chapter के नाम क्या थे, 1st था preliminary, 2nd था revision of rent, 3rd था purpose of tenancy, 4th था illegal eviction, 5th था constitution of rent tribunal, 5a और 5b, 5a में था appointment of rent authority, और 5b में था revision of rent, जो की second number वाले से फिर से मिलता है, 6 हो गया amenities, और 7 हो गया mislinious, ठीक है, अब हम पढ़ लेते हैं section 1, short title, extent and commencement, 1st point, this act may be called Rajasthan Rent Control Act 2001, इस act को हम Rajasthan Rent Control Act 2001 बोलेंगे, 2nd point, it shall extend in the first instance to such of the municipal areas, which are comprised the district headquarters in the state and later on to such of the other municipal areas, as the state government may, by notification in the official gadget, specify from time to time, इसका मतलब है कि firstly, ये उन municipal areas में लगेगा, जहां पे district headquarters है, राजस्थान में जहां district headquarters है, firstly, उन municipal areas पे ये लगेगा, secondly, जो state government को सही लगेगा, municipal area, वहां पे state government उसको लागू कर सकती है, from time to time, जब उनको सही लगेगा, in official gazette, third है, it shall come into force with the effect from such date, as the state government may by notification in the official gazette appoint, मतलब बोला है कि उस दिन से ये commencement में आएगा, या force में आएगा, जिस दिन state government notification देगी, तो वो जो date है, वो है April 1st, 2003, आया आपको इतना समझ, अब प्लीज आप हमारा चैनल को like, share and subscribe कर दीजे, ताकि जब में राजसान rent control लेक्ट के और भी lectures डालू, तो आप तक notification आ जाए, ओके, like, share and subscribe, keep watching, thank you, bye